हेलो, जय हिंद दोस्तों। और जैसा हमने आपको बोला था, हम आर्मी संपूर्ण बैच स्टार्ट करने वाले हैं, जिसके अंदर जीडी, क्लर्क, ट्रेड्समैन सब कुछ कवर किया जाएगा। तो यहाँ पर हमने पहली क्लास है ये हमारी, और इसमें हमने पहली क्लास ली है जीव विज्ञान का इंपॉर्टेंट टॉपिक कोशिका विज्ञान। और ये सबसे पहले मैंने इसलिए लिया है क्योंकि ये एक तो टॉपिक बहुत छोटा है, और दूसरी बात इस छोटे से टॉपिक में से आपके पास तीन से चार प्रश्न बहुत ज़्यादा आते हैं, एग्जाम में रिपीट होते हैं। तो प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन तो हम करेंगे ही, साथ साथ हम कुछ नए क्वेश्चन भी करेंगे। और इसके साथ मैंने यहाँ पे आपकी थ्योरी भी कंप्लीट किया, प्लस एमसीक्यू भी कंप्लीट किया है। तो ये ऐसी हमारी हर वीडियो रहेगी थ्योरी और एमसीक्यू के साथ, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी पहली क्लास। तो देखिए पहली क्लास है, फिर से बता रहा हूँ, जीव विज्ञान का हमारा टॉपिक है इंपॉर्टेंट कोशिका विज्ञान। तो यहाँ पर देखिएगा जीव द्रव्य, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि जीव द्रव्य का नामकरण किसने किया, तो आपको राइट आंसर यहाँ पर देना है पुरकिंजे ने जीव द्रव्य का नामकरण किया, ठीक है। तो दो नंबर का ये प्रश्न बनता है। और देखिएगा जितने मैंने यहाँ पे थ्योरी लिखी है ये सभी के सभी अपने आप में एक प्रश्न है, ठीक है, आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। नेक्स्ट है जीव द्रव्य को जीवन का भौतिक आधार भी कहते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका ये वाला, जीवन का भौतिक आधार किसे बोला जाता है, तो आपका आंसर होगा यहाँ पर जीव द्रव्य, राइट। अब यहाँ पर देखिएगा जीव द्रव्य को दो भागों में बांटा गया है, एक है कोशिका द्रव्य और दूसरा है केंद्रक द्रव्य। आपको इनकी डेफिनेशन नहीं करनी, आपको बस इतना पता होना चाहिए अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि जीव द्रव्य को कितने भागों में बांटा गया है, तो आपका आंसर होगा दो भागों में, करेक्ट है जी। अब यहाँ पर जो मैं आपको लाइन बता रहा हूँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि जीव द्रव्य का लगभग कितने प्रतिशत भाग जल होता है। ये क्वेश्चन आपके क्लर्क में आया था आर्मी के, तो इस क्वेश्चन को आप इग्नोर मत करना। जीव द्रव्य पूछ सकता है या फिर आपको बोलेगा कोशिका का कितने प्रतिशत भाग द्रव्य होता है यानी कि जल होता है, तो आपको आंसर देना है अस्सी प्रतिशत भाग जल होता है, ठीक है। अच्छा, आप शुरू करते हैं हम कोशिका से। तो उम्मीद करूंगा आप सभी लोग क्लास में जुड़ गए होंगे। और देखिएगा हमारे इस प्रयास के लिए आपको यह वीडियो लाइक करना है। सबसे पहले जो लोग अभी वीडियो देख रहे हैं लाइक कीजिएगा, मेरा हौसला बढ़ाइएगा ताकि मैं ये क्लास कंटिन्यू रख सकूं, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप शुरू करेंगे कोशिका से। तो यहाँ पर देखिएगा कोशिका जीवन की सबसे छोटी कार्यात्मक एवं संरचनात्मक इकाई है, तो ये भी अपने आप में प्रश्न है। नेक्स्ट है कोशिका के अध्ययन को क्या बोला जाता है, साइटोलॉजी बोला जाता है। ये ध्यान रखना, इस पर मैं स्टार कर रहा हूँ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक ने किया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यह आपको पता होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट है सबसे छोटी कोशिका जीवाणु माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकमा की है, तो ये भी आपके पास क्वेश्चन आता है। आपसे क्वेश्चन क्या पूछेगा वो कि सबसे छोटी कोशिका क्या है, तो आपको आंसर देना है माइकोप्लाज्मा, ठीक है। और अगर पूछ ले कि सबसे छोटी कोशिका किसकी है, तो माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकमा, ध्यान रखेंगे। अच्छा, नेक्स्ट पार्ट देखते हैं कि सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका तंत्र की है और सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका है। तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर बोलेगा सबसे लंबी यानी कि वो लंबाई की बात कर रहा है तो आपका आंसर क्या होगा? तंत्रिका तंत्र होगा। अगर बोलेगा सबसे बड़ी कोशिका तो लंबाई चौड़ाई दोनों इंक्लूड होता है, सबसे बड़ा तो कौन सी कोशिका होगी? वो होगी शुतुरमुर्ग का अंडा। तो ये ध्यान रखेंगे, ये सभी के सभी हमने देखिए थ्योरी से ही हमारे एमसीक्यू भी प्रिपेयर हैं, तो आपको ये थ्योरी वाला पार्ट पहले ध्यान से पढ़ना है। और ये थ्योरी जो है ये अपने आप में एक प्रश्न बनता है, ठीक है। बहुत ही सिर्फ करवाया वही है जो कि आपके आर्मी के एग्जाम में आएगा या फिर आ चुका है, ठीक है। एसएससी या रेलवे का लेवल मैंने नहीं टच किया, आपके एग्जाम में वो नहीं आएगा और आपका समय मैं वेस्ट नहीं करना चाहता। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन, ध्यान रहे कोशिका का प्रतिपादन श्लाइडेन व श्वान ने किया था। तो ये अलग क्वेश्चन है, ठीक है। कोशिका का प्रतिपादन पूछेगा तो श्लाइडेन व श्वान आएगा आंसर, और अगर आपको बोलेगा कोशिका का नामकरण किसने किया था तो रॉबर्ट कोच आएगा, जो हमने अभी डिस्कस किया है। नेक्स्ट है, प्रत्येक जीव की उत्पत्ति एक कोशिका से होती है, पहला प्रश्न है ये, ठीक है। प्रत्येक जीव का शरीर एक या अनेक कोशिकाओं का बना होता है, फलस्वरूप एक जीव का निर्माण होता है। नेक्स्ट है यहाँ पे कोशिका का निर्माण जिस क्रिया से होता है उसमें केंद्रक मुख्य अभिकर्ता होता है। इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा हाई लेवल है, बट आपको पढ़ना चाहिए कि कोशिका निर्माण जिस क्रिया से होता है उस उसमें सबसे मेन भूमिका निभाता है केंद्रक, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट है कोशिका दो प्रकार की होती हैं। बस आपसे यही क्वेश्चन पूछेगा कि कोशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं, तो आपको क्या आंसर देना है दोस्तों, कोशिकाएं दो प्रकार की होती हैं। पहली है प्रोकैरियोटिक कोशिका और दूसरी है यूकैरियोटिक कोशिका। बस आपसे ये भी पूछ सकता है कि इनके नाम बताएं, ठीक है, या फिर ए या बी ऐसे ऑप्शन में दे सकता है आपको। इनकी आपको डीप इसकी एक्सप्लेनेशन नहीं पढ़नी प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिकाओं की, क्योंकि ये एसएससी और रेलवे का पार्ट है, थोड़ा हाई लेवल। आपके एग्जाम में अभी तक नहीं आया, आपको पढ़ना भी नहीं है। आपके एग्जाम में बस ये आया है कोशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं, इनके नाम भी नहीं दिए, बट मैंने फिर भी इनके नाम इंक्लूड किए हैं, आपको पता होना चाहिए, राइट। नेक्स्ट बोलेगा आपके कोशिका के मुख्य भाग इस प्रकार से है। पहला आपसे भाग बोलेगा कोशिका भित्ति, तो हम डिस्कस करने वाले हैं कोशिका भित्ति। तो यहाँ पर देखिएगा ये जो भाग है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान से देखना है। और आपको बोलूँ इसकी आपको नोट्स बनाने की भी ज़रूरत नहीं है, इसका मैं आपको पीडीएफ भी जो है वो मॉर्निंग में प्रोवाइड करूँगा। हमारे टेलीग्राम पर जाके आप मॉर्निंग में इसका पूरा पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram Group जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया वो ज्वाइन कर लेना, ठीक है। इसके बाद हम एमसीक्यू टेस्ट भी लगाने वाले हैं, तो वीडियो में पूरा बने रहना। नेक्स्ट कोशिका भित्ति डिस्कस कर रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये कि यह केवल पादप कोशिकाओं में पाई जाती है। पहला प्रश्न आपका कि इनमें से कौन सी कोशिका पादप कोशिकाओं में होती है, यानी कि पेड़ पौधों वगैरह में, तो कोशिका भित्ति। यह सेल्यूलोज की बनी होती है। तो दूसरा प्रश्न आपका ये रहा, कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है जी? सेल्यूलोज की बनी होती है।
कोशिका भित्ति का कार्य कोशिकाओं की निश्चित आकृति एवं आकार को बनाए रखना होता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है यहाँ पे कोशिका झिल्ली, हमारा सेकंड पार्ट। ये भी इंपॉर्टेंट है कि कोशिका के सभी अवयव एक पतली झिल्ली के द्वारा घिरे होते हैं। इस झिल्ली को कोशिका झिल्ली कहते हैं और यह होती है अर्धपारगम्य। तो यहाँ पे दो प्रश्न हैं, कोशिका झिल्ली आपसे बोलेगा तो आपका आंसर होगा अर्धपारगम्य। कोशिका भित्ति मैंने डिस्कस नहीं किया, कोशिका भित्ति होती है सिर्फ और सिर्फ पारगम्य। तो ये आपको ध्यान रखना है, यह इंपॉर्टेंट है, है ना। अभी हम देखेंगे एमसीक्यू में सब मैंने प्रिपेयर किए हैं तो आपका पूरी प्रैक्टिस होगी। नेक्स्ट है आपका तारक काय। तो देखिएगा आपसे क्या बोलेगा, सिर्फ आपसे तारक काय के बारे में इतना आएगा कि तारक काय की खोज किसने की है, तो बोवेरी ने की है। और आपको इससे ज़्यादा इसके बारे में पढ़ना भी नहीं है, Army exam में इतना इनफ है। ठीक है, नेक्स्ट है राइबोसोम, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारा आज की वीडियो का कि यह राइबोन्यूक्लिक एसिड नामक अम्ल व प्रोटीन की बनी होती है। पहला प्रश्न आपका बनता है, आपको पता होना चाहिए। और यह प्रोटीन संश्लेषण के लिए उपयुक्त स्थान प्रदान करती है, अर्थात यह प्रोटीन का उत्पादन स्थल है, इसलिए इसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। तो यह प्रश्न तो आपके एग्जाम में भर भर के आया है कि इसे प्रोटीन की फैक्ट्री भी बोलते हैं। तो क्या आंसर होगा दोस्तों, राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री बोलते हैं। ठीक है, आपसे ये भी पूछ सकता है प्रोटीन का उत्पादन स्थल कौन सा है, तो राइबोसोम है। राइबोसोम किसका बना होता है, तो राइबोन्यूक्लिक एसिड नामक अम्ल और प्रोटीन का बना होता है। ठीक है जी, तो राइबोसोम के बारे में आपको बस इतना ही ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट देखिएगा, हमारा इंपॉर्टेंट है माइटोकॉन्ड्रिया, और इससे भी प्रश्न आपके एग्जाम में आए हैं। थोड़ा तेज बोल रहा हूँ, थोड़ा जल्दी बोल रहा हूँ तो कोई बात नहीं, ताकि आपका जो है लेक्चर ज़्यादा लंबा ना हो, है ना। इसकी खोज अल्टमान ने की थी। किसकी खोज? माइटोकॉन्ड्रिया की खोज। बट इसका जो नामकरण है वो बेंडा ने दिया था। तो ये दोनों प्रश्न अलग हैं, ये भी आपको पता होने चाहिए। ठीक है जी, नेक्स्ट है यह कोशिका का श्वसन स्थल है। तो प्रश्न बनेगा कि निम्न में से कौन सा कोशिका का श्वसन स्थल है, तो कौन सा है? माइटोकॉन्ड्रिया है। ठीक है, और प्रोटीन की अगर बात करेगा, प्रो, प्रकाश प्रोटीन संश्लेषण वाली, यहाँ पे हम बात करें इसकी, प्रोटीन का उत्पादन स्थल बोलेगा तो आपको राइबोसोम आंसर करना है, और आपको श्वसन स्थल बोलेगा तो माइटोकॉन्ड्रिया आंसर करना है। ठीक है जी, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का शक्ति केंद्र भी बोलते हैं और इसे कोशिका का इंजन भी कहा जाता है। तो इस माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में जितने फैक्ट बताए हैं ये सभी आपको पता होने चाहिए, सभी इंपॉर्टेंट हैं जी। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं गाल्जी काय। तो गाल्जी काय जो है ये भी कोशिका का एक अभिन्न अंग है, और इसके बारे में भी आपको बस इतना ही पता होना चाहिए कि इसकी खोज कैमिलो गाल्जी ने की थी, बस।
ठीक है। नेक्स्ट लाइसोसोम पूछेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, दो प्रश्न बनेंगे सिर्फ इससे आपके एग्जाम में, इससे ज़्यादा प्रश्न इससे नहीं बन सकते। कि लाइसोसोम की खोज आपसे पूछ सकता है किस वैज्ञानिक ने की थी, तो डी डूबे ने की थी। किसने की थी भाई? डी डूबे ने की थी। और लाइसोसोम को हम आत्मघाती थैली भी बोलते हैं या फिर आत्महत्या की थैली भी बोलते हैं। किसको बोलते हैं आत्महत्या की थैली? तो लाइसोसोम को बोलते हैं। ध्यान रहेगा इतना सबको, उम्मीद करूंगा ध्यान रहेगा। नेक्स्ट है लवक, और लवक से आपके एग्जाम में ज़्यादा प्रश्न नहीं आते, पर एक दो बार प्रश्न आए हैं तो हम लवक को छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि तैयारी करनी है तो पूरी करनी है, वरना करनी नहीं है। ठीक है, तो मैं करवाऊंगा तो सारी करवाऊंगा, मेरे मन में ऐसा कुछ नहीं खटकना चाहिए कि ये क्वेश्चन मैं नहीं करवा पाया। मैं अपने हिसाब से पूरा आपको जोड़ दूंगा, आपकी पूरी तैयारी करवाऊंगा। नेक्स्ट है लवक, यह केवल पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं। पहला प्रश्न, निम्न लवक जो है वो किस में पाए जाते हैं? तो केवल पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं। लवक कितने प्रकार के होते हैं? लवक तीन प्रकार के होते हैं। ये प्रश्न है, ये प्रश्न बनेंगे आपके एग्जाम में। तो लवक के प्रकार देखिएगा, पहला प्रकार है, हम हरित लवक डिस्कस कर रहे हैं, इसका नाम ही हरित लवक है, तो यह कौन से रंग का होता है? हरे रंग का होता है। और हरे रंग का क्यों होता है? क्योंकि इसके अंदर हरे रंग का पदार्थ पर्णहरित होता है। ठीक है, तो पर्णहरित किस में होता है? हरित लवक में होता है। इसकी सहायता से पौधा प्रकाश संश्लेषण करता है और भोजन बनाता है, इसलिए हरित लवक को पादप कोशिका की रसोई भी कहते हैं। तो ये ध्यान रहेगा सबको, ये वाला पॉइंट अभी तक एग्जाम में नहीं आया है, बट आ सकता है। किसे पादप कोशिकाओं की रसोई भी कहते हैं? तो हरित लवक को कहते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, ये कुछ इंपॉर्टेंट है कि पत्तियों का पीला रंग कैरोटीन के निर्माण के होने से होता है। पत्तियों का हरा रंग क्लोरोफिल है जी, यहाँ पे पीले रंग की बात कर रहे हैं तो कैरोटीन के निर्माण होने के कारण होता है, है ना। आप देखिएगा लवक का दूसरा पार्ट है अवर्णी लवक, इसके बारे में आपको ज़्यादा नहीं पता करना, आपसे बस यही पूछेगा कि निम्न में से कौन सा एक रंगहीन लवक है, तो रंगहीन लवक कौन सा है? अवर्णी लवक है, बस। अगला डिस्कस करेंगे हम वर्णी लवक, तो यह एक रंगीन लवक है, ये भी पूछेगा आपसे, तो पर रंगीन लवक आपका देखिएगा, जो हमने हरित लवक किया था वो भी रंगीन लवक होता है। उदाहरण इसके दे रखे हैं, टमाटर का लाल रंग लाइकोपेन के कारण होता है, गाजर का रंग होता है कैरोटीन के कारण, और चुकंदर का जो लाल रंग होता है वो बीटानिन के कारण होता है। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे केंद्रक का, और ये जितने भी मैंने सभी डिस्कस किए सभी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपकी बस थ्योरी कंप्लीट होती है, इतनी ही थ्योरी है हमारे पास, ठीक है। केंद्रक यह कोशिका का सबसे प्रमुख अंग होता है, यह प्रोटीन एवं डीएनए का बना होता है। तो प्रश्न आएगा केंद्रक का निर्माण किससे होता है, तो प्रोटीन और डीएनए से मिलकर केंद्रक का निर्माण होता है। केंद्रक की खोज आपसे पूछेगा एग्जाम में और पूछा जा चुका है पहले भी, तो किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। किसने की थी जी? रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। अब यहाँ पर देखिए कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं आपके डीएनए से रिलेटेड। आपसे क्या बोलेगा कि डीएनए की द्विकुंडलिक संरचना मॉडल को किसने प्रतिपादित किया? तो वॉटसन एवं क्रिक ने प्रतिपादित किया। यहाँ बोलेगा डीएनए की खोज किसने की? वाटसन एंड क्रिक ने की। इसकी इकाई क्या है? जीन है। और ये आपके आर्मी की जीडी में ही आ चुका है कि डीएनए की इकाई क्या होती है? जीन होती है। यह प्रोटीन संश्लेषण को नियंत्रित करता है। यहाँ पर ध्यान रखना है, ये नियंत्रित कर रहा है। प्रोटीन संश्लेषण में अगर सहायता बोलेगा तो कौन करेगा सहायता? राइबोसोम, है ना। और नियंत्रित करेगा तो ये करेगा डीएनए। यह सभी अनुवांशिक क्रियाओं का संचालन भी करता है, है ना। नेक्स्ट देखिएगा आरएनए। आरएनए भी प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करता है, इतना आपको ध्यान रखना है। आरएनए डीएनए का ही एक अभिन्न पार्ट है बस। और यहाँ पे आपकी थ्योरी जो है वो कंप्लीट है। थोड़ी सी बैकग्राउंड नॉइस आ रही है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, है ना। कोई बात नहीं, आप इतना मैनेज कर सकते हैं। अब यहाँ से हमारे एमसीक्यू प्रश्न स्टार्ट होते हैं। अगर आपने थ्योरी ध्यान से पढ़ी है तो आप इन प्रश्नों का आराम से आंसर दे सकते हैं। तो सभी को प्रश्नों का आंसर देना है। और देखिए फिर से बोलूँगा, यदि आप चैनल पर नए हैं, प्रयास आपको अच्छा लग रहा है, आप चाहते हैं क्लासेस कंटिन्यू रहें, तो वीडियो को आपको लाइक करना है, अपने फ्रेंड को शेयर भी कर सकते हैं जो तैयारी कर रहे हैं आर्मी की। नेक्स्ट है आपका कोशिका संबंधित महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न। अब यहाँ पे आपका खुद का टेस्ट है, मैं आपको ज़्यादा समय नहीं दूंगा। पहला प्रश्न है, कोशिका नाम किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? तो किसने दिया था? रॉबर्ट हुक ने दिया था, डिस्कस किया है हमने। सेकंड, कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य संपादित नहीं होता? तो राइबोसोम का कार्य क्या होता है भाई? प्रोटीन का संश्लेषण करना, उसमें सहायता करना। तो अगर राइबोसोम अनुपस्थित होगा तो प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होगा, ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा, है ना। नेक्स्ट है थर्ड, कोशिका का ऊर्जा ग्रह किसे बोलते हैं? तो कोशिका का ऊर्जा ग्रह बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को, ऑप्शन थर्ड इसका राइट होगा जी। और फोर्थ क्वेश्चन है, कौन सबसे बड़ा कोशिकांग है? अब यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे बोला है आपको कोशिकांग, तो कोशिकांग तो प्लासिड है भाई, ठीक है। सबसे बड़ी कोशिका नहीं बोला, सबसे बड़ी कोशिका बोलता था शुतुरमुर्ग का अंडा है। सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका तंत्र डिस्कस किया है, और सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा है। आगे हम डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन सब लिए हैं। नेक्स्ट है, कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? कहाँ होता है भाई? ऑप्शन बी सही आपको आंसर देना है दोस्तों, राइबोसोम में होता है, सही है ना। नेक्स्ट सिक्स, पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण कहलाता है। तो क्या कहलाता है सबसे बाहरी आवरण? अब देखिए यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, पादप कोशिकाओं में क्या पाई जाती है? कोशिका भित्ति पाई जाती है ना, तो आप कोशिका भित्ति को आंसर करेंगे। सेवन, कोशिकीय श्वसन का सक्रिय स्थल। अब ये श्वसन का सक्रिय स्थल मैंने डिस्कस किया है आपको माइटोकॉन्ड्रिया का, तो माइटोकॉन्ड्रिया ही होगा, ऑप्शन बी सही होगा जी। क्वेश्चन नंबर आठ है, फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग कौन प्रदान करता है? तो देखिएगा फूलों और बीजों की बात कर रहा है, क्लोरोप्लास्ट मत करना, ऑप्शन बी होगा क्रोमोप्लास्ट।
ठीक है, इससे पत्तियों का हरा रंग होता है क्लोरोप्लास्ट से, क्लोरोफिल से, ये आपको ध्यान रखना है। फूलों और बीजों में विभिन्न आकर्षक रंग क्रोमोप्लास्ट, ध्यान रखेंगे। नाइन क्वेश्चन देखते हैं, कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है, तो डिस्कस किया हुआ है, लाइसोसोम कहलाता है। लाइसोसोम की खोज किसने की थी? डी डुबे ने की थी। प्रश्न नंबर दस, प्रोटीन निर्माण का सक्रिय स्थल कौन सा है? तो ये प्रोटीन निर्माण का हो गया, तो इसमें भी कोई जो है गलत आंसर नहीं देगा, ऑप्शन बी सभी ने चूज करना है, राइबोसोम है। ठीक है, नेक्स्ट है इलेवन, अस्सी प्रतिशत से अधिक कोशिका में पाए जाने वाला पदार्थ क्या है? कोशिका जीव द्रव्य, डिस्कस किया था ना, सबसे तीसरी या चौथी लाइन है हमारी वीडियो की शुरू की ही, तो क्या है? जल होता है, ऑप्शन डी। ट्वेल्व क्वेश्चन है, कौन सा अंगक प्राय जंतु कोशिका में उपस्थित नहीं होता? तो जंतु कोशिका में कौन सा अंगक उपस्थित नहीं होता? तो देखिएगा लवक, लवक आपको पता है सिर्फ और सिर्फ पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं, हमने डिस्कस किया था, तो ऑप्शन ए सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पे थर्टीन, कोशिका भित्ति होती है, तो देखिएगा कोशिका भित्ति होती है सिर्फ पारगम्य, पादप कोशिकाओं में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, माइटोकॉन्ड्रिया किस में अनुपस्थित होता है? यानी कि होता ही नहीं है माइटोकॉन्ड्रिया, तो ये किस में अनुपस्थित होता है? जीवाणुओं में नहीं होता है। ऑप्शन थर्ड जो है वो राइट है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, जीव द्रव्य शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो पहली लाइन हमारी इस वीडियो की स्टार्टिंग की थी, पुरकिंजे, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह, डीएनए के द्विहेलिक्स प्रारूप को पहली बार किसने प्रस्तावित किया? क्या आंसर देना है आपको? वाटसन एवं क्रिक ने। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम की थी ब्राउन ने। और न्यूक्लियस क्या है? इसको हिंदी में बोलते हैं केंद्रक। आप समझ में आया, केंद्रक डिस्कस किया है ब्राउन ने। गुणसूत्र सर्वप्रथम किसने प्रयोग किया था? तो गुणसूत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था दोस्तों? तो वाल्टेयर ने किया था। ऑप्शन बी राइट होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, सबसे छोटी कोशिका होती है, तो बिल्कुल सिंपल, ऑप्शन ए आंख बंद करके लगाना है, माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह कथन है। तो यह कथन किसका है? यह कथन है हैक्सले का। ऑप्शन इसका भी थर्ड राइट है। ठीक है, ये ध्यान रखना, ये प्रश्न डिस्कस नहीं किया है थ्योरी में, इसको आपको ध्यान रखना है। और आपको नोट्स बनाने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि मैं इसकी पीडीएफ भी दूंगा आपको, Telegram Group में ज्वाइन करना, सुबेरे आपको इसकी पीडीएफ मिलेगी। ट्वेंटी वन है, कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां नियंत्रित होती हैं, तो किसके द्वारा नियंत्रित होती हैं? कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां केंद्रक के द्वारा नियंत्रित होती हैं। ऑप्शन डी चूज करना है, ऑप्शन डी।
नेक्स्ट है ट्वेंटी टू, वास्तविक केंद्रक किसमें अनुपस्थित होता है? तो देखिएगा केंद्रक और माइटोकॉन्ड्रिया दोनों ही जीवाणुओं में नहीं होती, ऑप्शन ए इसका राइट है। ट्वेंटी थ्री है सेकंड लास्ट प्रश्न, निम्नलिखित कोशिका अंगों में कौन सा एक अर्धपारगम्य है? तो डिस्कस किया है, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अर्धपारगम्य कौन सी होती है? कोशिका झिल्ली जो है वो अर्धपारगम्य होती है। और 24 हमारा लास्ट प्रश्न है, सर्वाधिक जनसंख्या में गुणसूत्र पाए जाते हैं, किसके पाए जाते हैं भाई? ऑफियोग्लोसस में पाए जाते हैं। ऑप्शन डी जिन्होंने चूज़ किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। तो गाइज ये थी आपकी पहली क्लास, बताना आपको सेशन कैसा लगा। छोटी क्लास है क्योंकि छोटा टॉपिक लिया है। और हाँ, जितने टॉपिक लूँगा मैं ऐसे करेंगे, दो दिन हम साइंस करेंगे, दो दिन हम जीके करेंगे, ठीक है, और दो दिन मैथ करेंगे। वीक में हम ऐसे पढ़ेंगे क्योंकि मैं अकेला हूँ, मुझे अपनी भी तैयारी करनी होती है, मुझे आपकी भी तैयारी करवानी है, है ना। दो तीन टीचर नहीं है कि मैं एक दिन में आपको जीके भी पढ़ाऊँ और एक दिन में आपको मैथ भी पढ़ाऊँ। तो कोशिश पूरी करूँगा कि आपकी क्लास मिस ना हो, डेली क्लास हो, बट पढ़ाऊँगा ऐसे ही, दो दिन साइंस, दो दिन जीके और दो दिन आपका मैथ, ठीक है। जो टॉपिक उठाऊंगा वो कंप्लीट कराऊंगा, थ्योरी प्लस एमसीक्यू। तो यही था आज का वीडियो, उम्मीद करूंगा हेल्पफुल लगा होगा। Keep supporting, keep love, keep like, keep share, keep subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।